हेलो एवरीवन, आज Chota Packet Bada Dhamaka में हम लोग पढ़ने वाले हैं Amine Inversion या फिर फ्लिपिंग के बारे में। ठीक बात है। Amine Inversion क्या है? देखो, मान लो आपको नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, तीन ग्रुप लगे हुए हैं। ठीक बात है, आप ये देख पा रहे हैं यहां पर R1, R2, R3 लगा हुआ है। ये इन्वर्ट हो जाए, जैसे अम्ब्रेला होता है हमारे पास, ऐसे अम्ब्रेला होता है, ऊपर की तरफ से ऐसा शेप होता है, लेकिन जब बहुत तेज हवा चल रही होती है तो वो ऊपर की तरफ नहीं हो जाता है, ऐसे अम्ब्रेला होता है पर वो ऐसा हो जाता है। तो that is known as flipping, that is known as inversion. इसको हम अम्ब्रेला इन्वर्जन भी कहते हैं। ठीक बात है। तो वैसा ही क्या है, पहले ऐसा था लेकिन अब ऐसा हो गया, इन्वर्जन हो गया। तो जब ये इन्वर्जन होता है, और ये इन्वर्जन रूम टेम्परेचर पर हो जाता है, इसको कोई अलग से टेम्परेचर देने की जरूरत नहीं होती है। तो इन दोनों का जब इक्विमोलर मिक्सचर लेते हैं उसको हम लोग रेसमिक मिक्सचर कहते हैं, और इसीलिए फ्लिपिंग होने की वजह से वो ऑलवेज क्या होगा, इनएक्टिव होगा। ठीक बात है। तो फ्लिपिंग होगा तो क्या होगा, उसका रेसमिक मिक्सचर होगा और वो इनएक्टिव होगा। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि फ्लिपिंग होगा कि नहीं होगा? तो कंडीशन ऑफ फ्लिपिंग जाननी बहुत जरूरी है। पहला कंडीशन क्या है कि जो सेंट्रल एटम है वो sp3 hybridised होना चाहिए। सेंट्रल एटम क्या होना चाहिए? sp3 hybridised होना चाहिए। जो सेंट्रल एटम है वो सेकेंड पीरियड से ही होना चाहिए। सेंट्रल एटम हमेशा कहां से होना चाहिए? सेकेंड पीरियड से होना चाहिए। Central atom must have lone pair और नेगेटिव चार्ज। सेंट्रल एटम के पास लोन पेयर होना चाहिए और नेगेटिव चार्ज होना चाहिए। और कंपाउंड जो होना चाहिए वो एसाइक्लिक होना चाहिए, मतलब साइक्लिक नहीं होने चाहिए। तो चार कंडीशन कौन कौन से? पहला, sp3 का central atom, central atom second period से, सेंट्रल एटम के पास लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज होना चाहिए, और कंपाउंड जो होना चाहिए वो एसाइक्लिक होना चाहिए, साइक्लिक नहीं होना चाहिए। और अगर फ्लिपिंग होगी, इन्वर्जन होगा, तो वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। तो जो सवाल आता है वो क्या आता है, which of the following compound is optically inactive? कौन सा कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव है? तो जरा इसमें देखिए, ये तीनों अलग हैं, ये है तो फ्लिपिंग हो जाएगी। क्या हो जाएगी? फ्लिपिंग होगी। और फ्लिपिंग होगी अगर तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। ठीक बात है। ये देखिए, ये, ये कहां है? ये फॉस्फोरस थर्ड पीरियड का है, थर्ड पीरियड का है तो फ्लिपिंग, थर्ड पीरियड का है तो फ्लिपिंग नहीं होगी, तो यानी ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा। ये कंपाउंड आप देखिए साइक्लिक हो गया, तो फ्लिपिंग तो नहीं होगी, फ्लिपिंग रेस्ट्रिक्टेड, फ्लिपिंग क्या हो गई, रेस्ट्रिक्टेड हो गई। और यहां पे सिमेट्री एलिमेंट भी आ जाएगा तो रहेगा लेकिन ऑप्टिकली इनएक्टिव। फ्लिपिंग नहीं है फिर भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, क्यों? क्योंकि इधर दोनों ग्रुप क्या लगे हुए हैं, सेम लगे हुए हैं सर। यहां पर देखिए फोर्थ क्वेश्चन में यहां पर फ्लिपिंग, यहां पर फ्लिपिंग हो जाएगी, आप देखिए यहां पर फ्लिपिंग हो रही है, ऑप्टिकली इनएक्टिव है। तो फ्लिपिंग होगा कि नहीं होगा, आई होप आपको यहां समझ आ गया होगा। फ्लिपिंग होगा तो ऑप्टिकल एक्टिविटी पे क्या फर्क पड़ेगा वो भी आपको समझ आ गया होगा। यदि आपको ये सब कुछ समझ आ गया है तो आपको ये छोटा सा सवाल होमवर्क में करके बताना है कि वेदर ये ऑप्टिकली एक्टिव है कि इनएक्टिव। कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा और मैं सबको आंसर वहां पर सही बताने वाला हूं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़िए, मुस्कुराइए और ऐसी सवाल लगाइए। Bye bye, tata, take care.